हेलो गाईज आप सभी का स्वागत है हमारे इस यूटूब के चैनल में और गाईज आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि अगर आपके फोन में म्यूजिक एपलिकेशन जो है यहाँ पे बिल्कुल भी काम नहीं करदा है यहाँ पे आपको बहुत सारी प्रॉब्लम्स देखने को मिलती है यहाँ पे इसमें जो है बिल्कुल भी सौंग जो है यहाँ पे प्ले नहीं हो रहा है या तो फिर और कोई सारी प्रॉब्लम्स आपको आ रही है तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगा कि कैसे आपको इन सभी problems को solve करनी है तो चलिए guys वीडियो स्टार्ट करते हैं मैं आपको बताता हूँ तो सबसे पहले आपको यहाँ पे अपने phone में setting को open कर लेनी है setting को open करने के बाद यहाँ पे आपको application वाले option पे जाना है उसके बाद यहाँ पे आपको manage application में जाना है और यहाँ पे आपको search bar पे click करना है यहाँ पे आपको search करना है music इस तरीके से आपको music लिखना है जिसके बाद आपके सामने ये application नाएगा तो उसको open कर लिजिएगा open करने के बाद दोस्तो यहाँ पे आपको सबसे पहले storage में जाना है और इसका data आपको clear catch कर देना है उसके बाद यहाँ पे आपको जो application permission में जानी है और यहाँ पे आपको जो भी permission मंगेगा इसका permissions आपको अपने phone में allow करना है उसके बाद यहाँ पे आपको data usage पे click करना है और यहाँ पे आपको mobile data का option हैगा तो उसको इस तरीके से enable करके ok कर लिजिए उसके बाद guys यहाँ पे आपको क्या करना है यहाँ पे आपको यह जो music application है उसको आपको अपने फोन में प्लेश्टोर में जाके जो है अपडेट कर लेनी है तो जैसे याप अपडेट करेंगे गाईज उसके बाद आपको यहाँ पे बिल्कुल भी कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी और इसी तरीके से आप सभी लोग जो है इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर पाएंगे तो गाईज अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब भी कर लिजिए